जय हिंद दोस्तों, मेरा नाम hiren hariyani है और आप देख रहे हैं Live sound tutorial. मेरे दोस्तों, एक ऐसी प्रोडक्ट आज आपको मैं एक्सप्लेन करूंगा और उसको कैसे चलाते हैं वो सिखाऊंगा। ये है अपना irig pre 2। ये irig pre 2 से आप क्या कर सकते हैं, इसको किसी भी CAMERA, MOBILE, iPad या कंप्यूटर, किसी भी जगह पे आप इसको अटैच करके इसमें आप सीधा कोई भी MIC चला सकते हैं और MIC जो अपना डायनेमिक MIC है वो भी चला सकते हैं और कंडेंसर MIC भी चला सकते हैं। तो सीधे सीधे अगर बात करें तो इसमें क्या-क्या फैसिलिटीज है। इसमें एक्सएलआर इन है, जहां से आपको सीधा एक्सएलआर डाल के ही MIC इन करना है, और इसमें एक सेपरेट, अ, अपना आउटपुट के लिए जो हमें देता है मॉनिटरिंग, और वो जो, जो ऑडियो इसमें जा रहा है उसी को हम यहां से सुन पाएंगे और उसको वॉल्यूम कंट्रोल भी कर पाएंगे। और एक चीज है, यहाँ पे हम MIC का भी गेन कंट्रोल कर सकते हैं। उसको और, अ, सीधा खाली एक बार ऑन करेंगे तो डायनेमिक MIC शुरू हो जाएगा, और अगर उसको 48 वोल्ट पे स्विच करेंगे तो 48 वोल्ट यानी कि फैंटम पावर ऑन हो जाएगा और कंडेंसर MIC चलेगा। अगर ये समझा जाए तो एक ऐसा पॉकेट डिवाइस है जिसको लेके आप कहीं पे भी अगर कोई streaming करना है, अगर कुछ आपको इंटरव्यू लेना है, देखिए करीब करीब अगर हम, अ, Cordless mic जो सीधे कैमरास के लिए आते हैं वो काफ़ी कॉस्टली रहते हैं, लेकिन इसका यूज़ करके आप किसी भी Cordless mic को इसमें अटैच करके 4 MIC, 3 MIC, 2 MIC आराम से सही चला सकते हैं। तो आज इसका यूज़ हम पूरी तरह से देखते हैं, इसको चला के और इसके सारे फीचर्स है उसको मैं आपको एक्सप्लेन करूंगा। चलिए देखते हैं। तो दोस्तों ये सेटअप लगा है ऑलरेडी, मैंने लगाया है JTS का टी के छह सौ MIC इस irig के साथ, और इसको मैंने कनेक्ट किया है मेरे आईफोन 7 के साथ। और अगर मैं इसको वॉइस मेमो में ऑन करता हूं तो ये यहाँ पे देखिए वाइट लाइन जा रही है, यानी अभी ऑडियो बाहर से नहीं आ रहा है। लेकिन अगर मैं जैसे ही MIC को ऑन करूंगा तो ये देखिए ऑडियो आ रहा है, यानी हेलो चेक चेक चेक, ये MIC का ऑडियो सीधा यहाँ पे रिकॉर्ड हो रहा है डायरेक्ट इस irig pre 2 के साथ। और इसको मैं यहाँ से वॉल्यूम कंट्रोल भी कर सकता हूँ। जैसे अभी ये बढ़ाया तो एकदम बढ़ गया, देखिए उसका ग्राफ, और ये अगर मैं कम करता जाऊंगा तो धीरे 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 ये कम होता जाएगा। देखिए ये बिल्कुल कम हो गया। तो इससे ऑडियो एडजस्ट भी कर सकते हैं और आराम से उसी ऑडियो को सुन भी सकते हैं, हम मॉनिटर भी कर सकते हैं। अभी मैं इसमें कंडेंसर माइक भी लगाता हूं और फिर देखते हैं। तो दोस्तों ये कंडेंसर माइक है मेरे पास रोड M2 और ये 48 वोल्ट ऑन करने के बाद ही चलता है। तो मैं यहाँ से इसको 48 वोल्ट ऑन करता हूँ, यानी ये जो लाल बत्ती है वो जल जाएगी। ये 48 वोल्ट ऑन हो गया है। अभी इसको मैं ऑन करता हूं तो ये कंडेंसर माइक भी इसमें चलेगा। देखिए ये हमें ग्राफ मिल रहा है। यहाँ से वॉल्यूम कंट्रोल होगा। Hello hello hello, check check check, hello hello hello, yes. तो ये ऑडियो कंडेंसर माइक भी सीधा चलाता है। इसका बेनिफिट ये है दोस्तों कि आप कुछ भी ऑडियो डिवाइस जैसे कि आ, माइक के लिए कि, कितने भी सारे अटैचमेंट मिलते हैं तो एक्सएलआर के साथ ही वो मिलेंगे। तो एक्सएलआर कनेक्ट करके आप इसके साथ कुछ भी लगा सकते हैं और सीधा उसको मोबाइल से भी कनेक्ट कर सकते हैं या फिर आप चाहे तो लैपटॉप से भी कनेक्ट कर सकते हैं और सीधा सीधा आप कैमरे में भी इसको इस irig pre 2 से कनेक्ट कर सकते हैं। और दोस्तों ये ऑडियो टेस्ट है JTS TK 600 mic के साथ। मैं सीधा बोल रहा हूं और आपको जो आवाज आ रही है वो मेरे मोबाइल के थ्रू irig pre 2 से सीधा माइक लगा हुआ है और आ रही है। आइए कंडेंसर माइक देखते हैं। दोस्तों ये ऑडियो टेस्ट है कंडेंसर माइक का, यानी कि ये जो ऑडियो आपके पास आ रहा है वो इसी वीडियो में यानी इसी मोबाइल में मैंने कनेक्ट किया है irig pre 2 को और कंडेंसर माइक यानी कि मैंने 48 वोल्ट ऑन किया है और इसी माइक से यानी कि रोड के M2 mic से, कंडेंसर माइक से ये ऑडियो आ रहा है। तो ये है अपना irig pre 2। Bharat माता की जय।